हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto Edge 40 Neo Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके फ़ोन में ऑटो टच की प्रॉब्लम आती है ना, आपका फ़ोन ऑटो टच करने लगता है अपने आप ही, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पर टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। आप एक बार जो है फ़ोन को रीस्टार्ट जरूर कर लीजिए। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को भी आपको रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप किसी भी ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे ना, एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको है ना ये ऑप्शन मिलता है ऐप इन्फो का, ऐप इन्फो या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन देख रहे हैं इसे आपको टैप करना है। इन दोनों में से एक टैप करना है तो आपका ना ये वाला पेज ओपन होगा ऐप इन्फो का। इसमें आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है स्टोरेज एंड कैच का, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का और दूसरा ये क्लियर कैच का। आपको पहले इसे ना क्लियर कैच पे टैप करना है, अब इसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है, ठीक है। तो आपका नीचे की साइड ना ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो है अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन की जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको है ना अगला प्रोसेस करना यह है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम का, सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको आखिरी प्रोसेस करना क्या है। देखिए दोस्तों आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए आपको फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस काम नहीं करता है, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, ये सिस्टम का, सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये Erase all data factory reset पे टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके फ़ोन में ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।